भक्तों, हरे कृष्णा। आज हम सुनाने जा रहे हैं गीताप्रेस गोरखपुरकल्याण से प्रकाशित सच्ची कथाएं और कथा का शीर्षक है श्री हनुमान जी की पाषाण मूर्ति द्रवित हुई। तो ये कथा है उस समय जो भैया सुना रहे हैं वो कह रहे हैं कि श्री स्वामी योगानंद सरस्वती जी महाराज भक्ति के पांच प्रकार और भगवान के पांच स्वरूपों का वर्णन कर रहे थे। तो उन्होंने बीच प्रवचन में बताया कि बहुत से लोग मूर्ति पूजा को ढोंग मानते हैं और मानते नहीं, अरे ये सब क्या होता है, कुछ नहीं होता है। तो वो फिर उन्होंने, जैसे हम लोग पुराण की कथाएं होती हैं उनको व्यर्थ बकवास कहते हैं और कहते हैं कि सब पंडितों के जैसे कि कमाने के धंधे हैं। तो फिर उन्होंने अपना एक अनुभव सुनाया स्वामी श्री योगानंद सरस्वती जी महाराज ने। स्वामी जी कहने लगे, मेरे जीवन की एक सत्य घटना है। मैं एक बार सन उन्नीस सौ चौवन में महोबा कालिंजर क्षेत्र के मध्य विचरण कर रहा था। वहां पर मुड़ारा गांव के तो दूरी पर दो पर्वतों के बीच में घाटी में आल्हा उदल के समय का श्री हनुमान जी का छठी बजरंग की मूर्ति है। उस स्थान पर एक वैष्णव संत गोपाल दास जी रहा करते थे। मैंने उस प्राकृतिक स्थान को देखा और संपूर्ण सुविधा देखकर मैंने वहां रुकने का निश्चय किया। मेरे विचार को संत जी समझ गए और उन्होंने बड़ी ही प्रसन्नतापूर्वक मेरी ठहरने की व्यवस्था की। वहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य बहुत ही रमणीय था। मैं मुझे वहाँ कोई असुविधा नहीं हुई तो मैं वहाँ रुक गया। एक दिन मैं अपने स्वाध्याय में निमग्न था कि सहसा एक अत्यंत करुणा भरी आवाज आई। तो कोठरी से बाहर तो आया तो देखा संत दहाड़े मार मार कर रो रहे हैं। उनके नेत्रों से आंसू की अविरल धारा बह रही है। तो मैंने पूछा, आप क्यों रहे रो रहे हैं? इस पर उन्हें मंदिर की ओर संकेत किया कि मंदिर में जाओ। मंदिर में एक प्राकृतिक गुफा थी जिसमें प्रतिष्ठित बजरंग जी की मूर्ति से पसीने की बूंदें टप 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 टपक रही थी और वे धारा का रूप ले रही थी और वे श्वेत मंदिर से आंगन तक बह आया था। मूर्ति का उस समय स्वरूप जो था वो बड़ा ही भयानक था। यह दृश्य देखकर योगानंद सरस्वती जी कह रहे हैं कि मैं चिंतित हो गया, भगवान की आपकी कैसी लीला है। पहाड़ी पर चढ़कर मतलब पत्थर की मूर्ति से पसीना बह रहा है और ऐसे नहीं बह रहा है जैसे मतलब कि पानी की तरह बहा जा रहा है। और मूर्ति का जो स्वरूप था, जैसे हनुमान जी की मूर्ति सामान्य होती लेकिन उस समय वो बड़ी भयानक लग रही थी देखकर। फिर मैंने पहाड़ी पर चलकर जो ग्वाले होते हैं, गाय वाय चराते हैं, उनको आवाज़ लगाई और उनसे मैंने कहा, गांव में जाओ और शीघ्र ही किन्हीं पंडित और गांव वालों को बुला लाओ। थोड़ी देर में ये कौतुक देखने के लिए गांव से पूरा गांव समूह उमड़ पड़ा। मूर्ति का स्वेद नहीं रुक रहा था, यानी पसीना नहीं रुक रहा था और मूर्ति भयानक होती जा रही थी। साधारण मानव तो उसे देख ही नहीं सकता था। मैंने तुरंत कीर्तन करने का परामर्श दिया।
कीर्तन शुरू हो गया। अब ग्यारह बजे की घटना प्रारंभ हुई, कोई परिवर्तन नहीं हुआ। धारा कुछ धीमी अवस्था पड़ गई थी। इसका कारण मूर्ति से रुई चिपका देना था, पर वह पसीना नहीं बंद हो रहा था। कीर्तन होते होते अब चार घंटे बीत गए। पसीने की चाल कुछ मंद हुई, धीरे हुई। धीरे धीरे तीन बजे तक पूरी दशा सुधर गई। मूर्ति से पसीना आना बिल्कुल बंद हो गया। मूर्ति अब बिल्कुल बदल गई थी। दिव्य मूर्ति के प्रकाश के चारों तरफ प्रकाश छिटक रहा था। मूर्ति इतनी दैदीप्यमान थी कि साधारण मानव मूर्ति देख ही नहीं सकता था। ये आंखों देखा दृश्य है। श्री योगानंद सरस्वती जी महाराज कह रहे हैं कि ये मैंने अपनी आंखों देखा दृश्य है, पर इसका कारण करता क्या था, ये समस्या बनी ही रही। आज का समाज मूर्ति को पत्थर मानता है, मूर्ति पूजा करने वाले को अंधविश्वासी कहता है, और हमारे वेदों में मूर्ति की पूजा करना बताया गया है। जहाँ तक हमारे श्री तुलसीदास जी, गोस्वामी तुलसीदास जी ने तो रामाचरित मानस में इसकी पुष्टि भी की है कि विनय प्रेम बस भई भवानी, खसी माल मूरत मुस्कानी। विनय और प्रेम से क्या नहीं हो सकता, प्रेम और विश्वास से क्या नहीं हो सकता। ये देव मूर्ति की विशेष महिमा है। समस्त घटनाक्रम में न केवल प्रतिविज्ञान और शास्त्र वचनों के प्रति श्रद्धा को दृढ़ किया, बल्कि इस सनातन धर्म को भी सिद्ध कर दिया कि प्रभु का कीर्तन करने से हनुमान जी की अनुकूलता, प्रसन्नता एवं कृपानुभूति सहज हो जाती है। स्वामी जी का उस दिन का सार गर्भित प्रवचन बड़ा मार्मिक तथा ओजस्वी था। कहने का मतलब, इतना भयंकर पसीना निकलना, वो भी एक मूर्ति से, और बराबर बहना, और वो बहता ही रहा ग्यारह बजे से, मतलब जैसे पसीना निकलना शुरू हुआ पत्थर की मूर्ति जैसे हनुमान जी की, और जैसे वो बता रहे हैं स्वामी जी की बड़ा भयानक दृश्य, तो कोई देख नहीं सकता। तो कहने का मतलब ये कि, और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे उन्होंने कीर्तन शुरू करवाया सीताराम जी का, उसके दो तीन घंटे बाद पसीना आना अपने आप बंद हो गया। लेकिन इसका कारण नहीं पता चला कि कारण क्या था। लेकिन इसका अनुमान बस इतना लगाया कि अगर हम सीताराम जी का भजन करते हैं तो हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और जीवन में अनुकूलता आती है। इसलिए हमें भगवान की पूजा प्रतिदिन अवश्य करनी चाहिए और मंदिरों में कर, करनी चाहिए, जाना चाहिए और साथ में अपने बच्चों को भी संस्कार देना चाहिए। भक्तों, ये सत्य कथा है। जय श्री राम।